असलाम में क्या अचान मीद करते हैं कि आप खेरियत होंगे, अर्मार्द वायगा, आप में शाखुश रहें, हस्ते और मुस्तुरात रहें और इसी तरह में अपना प्याद दिखाते रहें मेरा दाम वादम अलीव, मैं हुँ तारिक मैं मैं हुँ तारिक मैं तो आज हम इसकी आप रेक्ट करने जा रहे हैं, वीडियो का टाइटल है, अवैस इक्बाल आयोध्या राम मंदर, रिप्रिजन्टेटिव राम 50, नेशन इन्वाइटेड टू विटनस दासर मलीव, तो दे असलाम अलेकुम, नमस्कार्स, अस्रियाकाल और गूड इवनिंग, मैं हुँ आर्जु काजमी और आप देख रहे हैं, पॉइंट आफ यू, हमें जी जोइन किया है, अवैस इक्बाल ने, जो के जर्नलिस्टें और अवैस को सब लोग जानते हैं, और खास सोर पे अवैस क जो बड़ी शरार्ती किसम की ट्वीट्स होती हैं, जिनक सर मैं भी रिट्वीट कर देती हूं, उसकी हो जासे भी लोग बहुत पैचानते हैं, तैंक्यू सो मच किया जा पाए, आप कैसी है अर्जू, बिलकुल ठीक हूँ, आज भी आपकी एक ट्वीट थी, वो बकरी और आडमी वाली टा-टनिक को अपने लगाया था, बकरी नहीं है, वो मारखोर है, अच्छे सौरी मारखोर, मुझे था, पकड़ा ने पाकिस्तना की हुकमरानी है, तो मारखोर बोसक्तिन्न पोरुत हैं, पूरा टहया किया हूँ, और गर Ellisी आपक ट्रू, पाकिस्तानी को डू और यहां पर यही आया जाता है कि मुल्ला कैसे कैसे बक्डियों के साथ रहते हैं तो इसलिए मुझे वो देखकर एक नजर में अपनी दफ से सोच लिया बदसूरत बदहयत मुल्ला खौफजदा हूरों के पीछे हसते कुटकुटे शोर मचाते खुशी से भाग रहे थे मैं और शैतान देख रहे थे जन्नत की दिवार पिचड़कर हमने देखा एक मुल्ला हलवे के एक धेर के ऊपर चूरन के एक पेड़ के नीचे सर को जुकाए उंग रहा था मैं और शैतान देख रहे थे जन्नत की दिवार पिचड़कर है बहुत इंट्रस्टिंग है और यकीनाना जैसे मेरा तो बिलकुल जैसे कहते हैं ना कि मुझे कोई शौक नहीं रहा जन्नत में जाने का जैसे मैंने किस्से सुने और इस तरह की हूरें और जो क कुछ तो अब मेरा तो कोई रादा नहीं हमा जाने का मैं अपने जो मेरे काफिर कह लिए जो काफिर दोस्त है मैं उनके साथ तो इससी सीरिया के से कमाँ अबर तो जन्नत और दोसक का तसब़री तसब़र आती है لेकिन अगर जन्नत फ़र्व करें हुई भी तो वहा पर सारे बोरिंग लोग होंगे वो एक बन्दा जन्नत में चला गया तो पहले दिन उसको चने की दाल पर दूसरे दिन भी तो फरिष्टा कहते हैं आप चार बंदों के लिए देख बगाएं वही बात है और ऐसा ही होगा और लेकिन कहा रहा है मुझे तो कोई शौक नहीं जानेगा लेकिन हम अगर बात करें जनत से जैसे मुस्लिम्स की बात हो रही है तो एक डेलिगेशन गया भारत से उनकी जो पा सब्सक्राइब में लेकिन उस पर जैद आमें साब को बहुत बुरा लगा उन्होंने का जी ऐसे कैसे हिंदू और सिक्जों है वो अंदर जा सकते हैं क्या कहें गया वो एक मरासी था ना तो वो डेथ बैट के उपर था तो उसके दो चार जो बेटे थे वो भी मरासी थे तो अब ही मरने में थोड़ा वक्त था तो एक मरासी कहने लगा के सुन शीदिया जदो तक अब आम मारता नहीं पोली-पोली तोलकी ना जा लगी है तो इसलिए मसला ये है के एक जो इस वकत सिचुएशन है के जैद हामिद हों या इस तरह के लोग हों ये एक मरती हुई को हवा देते हैं तो फिर इसी तरह की बाते आती हैं कि जनाब आप इनकी मुकदस मकामात के ओपर सफर नहीं कर सकते मुझे ये बताएं कि क्या आपकी करतारपूर में जाने पर पाबंदी है क्या आपकी हसन अबदाल में जाने पर पाबंदी है क्या आप बैटे कर नहीं ज अदर उलमा का रवया है कि जनाब हमारे मुकदस शेरों में गैर मुस्लिम नहीं जा सकते और अगर सम्रती इरानी वहां पर गई है डेलेगेशन के हमरा तो ये गलत बात है तो मुझे लगता है कि ये इन उलमा की तंग नजरी है और शहजादा मुहम्मद बिन सल्मान जो है मै आज आपको दावे के साथ कह सकता हूँ कि ये मुस्तक्मिल के खादिमल हर्मैनल शरीफैन भी है जमाल खुशोगी के कातल भी है और उसके इलावा ये एक एथीस्ट भी है तो इस वक्त ये इनके रिलिजन के अंदर जिस तरह से आहादिस की कता बुरीद कर रहे हैं कता सोच की अकासी करते हैं अर्जू मगर ये जरूरे के बहुत से लोग ये भी चाते हैं जो मुस्लिम्स की बात कर रही हूं ये भी चाते हैं कि कुछ रिफॉर्म्स होनी चाहिए इसलाम मैं ऐसा नहीं है कि हर चीज को हम आखे बंद करके और बस फॉलो करते चले जाएं जैसे उमवी खरीफा हजरत अमर बिन अब्दल अजीज जिनोंने साथ सो सत्रा से लेकर साथ सो बीस इसनी तक हुकमरानी की तो एक दफ़ा उनके दर्बार में एक शखस को पेश किया गया और उस पर इल्जाम ये था कि वो जूटी आहादीश खड़ता है तो हजरत अमर बिन आहादीश भी मैंने बनाई है तो इस वक्त वाकरी जो आपकी आहादीश की बॉड़ी है वो बहुत ज्यादा क्या कहते हैं कॉन्ट्रोबर्शल है और चैसो बटिस इस्वी में आहदूर सललल्ला अले वाले वाले सललम की वफात के बाद जो महदसीन का दौर है जो सहाए सक सकता है वो उनके 200 साल के बाद आते हैं और वो सारे के सारे सेंट्रल एशिया और इरान के इसे कोई भी अरब नहीं है और जैसा कि जावेद एहमद गामदी साहब जो के रिनाउंड मुस्लिम स्कॉलर भी है उनका भी यह कहना है कि जो इसलाम की पाउंडेशन है इसलाम का ज अच्छे तो लोग यहां पर पीछे लटे लेके बड़े हो दें लेकिन फिर भी लेकिन भारत में अगर हम देखें तो राम मंदिर की इनाउगरेशन है 22nd जैनवरी को और उसमें कहा यह जा रहा है कि 50 के करीब कंट्रीज में जो उनके हैं उनको इंविटेशन गया है जिसम रहे हैं आप राम मंदिर के इस इनाउगरेशन को और क्या आपका से ठीक हुआ है कि मचला यह है कि राम मंदर की तामीर जो है एक रिलिजियस सिंबल है और मैं गर्वर्मेंट आफ इंडिया को मुबारिक बात देना चाहूंगा कि उन्होंने इस तारीखी प्रोजेक्ट को मकमल किया है और राम मंदर के ऊपर जो क्रिटिसिजम है वो ज्यादा से ज्यादा इस बात के ऊपर है कि किस तरह से वहां पर जो मुसल्मानों की मुकदस अबादत गाती उसका पहला हक है तो मुझे यह समझ नहीं आती है कि एक आम मुसल्मान क्या तारीख से ना बलद है व वो वहाँ पर बस्ती है तो लाजमी तौर पर लामहाला तौर पर इस बात का इमकान बलकि इस बात को सेटनिटी के साथ किया जा सकता है जिस तरह से इंडियन आर्केालोजिस्स ने अनकेव भी किया है कि वहाँ पर भारत का हक ज्यादा है बलकि हिंदूों का हक ज्यादा है कि कि वो वहाँ पर राम मंदर तामीर करें और इस मामले में जो मुसल्मान अलमा की जानब से हाउ हू मचाई जा रही है वो बिल्कुल गलत मचाई जा रही है और मैं आज आपको ने एक सादा सा रूल बताता हूँ पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में जमाते इसलामी जो कहेगी न उसका खिलाफ वो ठीक होगा और इसके इलावा जो सोशल मामलात है उसमें जो मजभी उलमा जो कहेंगे न उसके खिलाफ जो होगा वो बिल्कुल ठीक होगा ये वही मज़भी उलमा है जब प्रिंटिंग प्रेस इजाद हुआ था तो उन्होंने उसके उपर कुरान मजीद की पब्डिकेशन की मुखालफत की थी ये वही उलमा है जिन्होंने ट्रेन के उपर सफर को हराम करार दिया था कि लोहे के उपर लोहा दोड़ता है यह वही उलमा है जिन्होंने लाउट स्पीकर के इस्तेमाल को हराम करार दिया था क्योंकि मुश्ताक इमद यूसफी कहा करते है कि पहले मौलवी कहता था कि लाउट स्पीकर में शैतान बोलता है तो हम नहीं मानते थे आज जब हम यह कहते हैं कि लाउट स्पीकर में शैतान बोलता है तो मौलवी नहीं मानता और उसके बाद मौलवी कहता था कि तस्वीक इस्वाना हराम है टलविजन हराम है रेडियो हराम है और आज हर मौलवी का यूट्यूब चैनल आरज़ बिलकुल ऐसा ही नहीं यूट्यूब चैनल है बलके मौलवी नहीं मौलवी बहिचते भी रहते हैं कि जी सब्सक्राइब कर लीजे मैं तो कहा भी मौलवी नहीं मैं आप मुझे किसले भेज रहे आप उसको एक कॉमेडी चैनल के तौर पर सब्सक्राइब करें बिलकुल ठीक कह रहें मगर बात हम करें अगर इमरान खान की इमरान खान से कभी बैट ले लिया जाता है कभी दे दिया जाता है फिर ले लिया जाता है और आखिर इतना क्या खौफ है भाई आप फाहश कुफटगू करने की अजाज़त दे और थोड़ी सी पेरेंटल गाइडेंस वाली कि यह जो इमरान खान से बल्ला ले लिया जाता है इमरान खान से बल्ला दे दिया जाता है ये असल में निशान नहीं है ये एक्चुल बल्ला है जो इमरान खान से ले लिया जाता है फिर उसको दे दिया जाता है ले लिया जाता है फिर उसको दे दिया जाता है तो मसेला ये है कि इस वक्त जो पाकिस्तान की establishment है उसने ये पैसला कर लिया है कि उसने इमरान खान को बि कर चुके हैं, कि 1970 में जब पाकिस्तान के तो मसला यह है कि पाकिस्तान की establishment जो है वो यह समझती है कि जहां अवामी मफाद होगा जहां अवाम की अक्सरियत होगी उसके खिलाफ ही उनका जो एक elite camp है वो काम करेगा इससे आप अन्दासा लगा सकती है कि पाकिस्तान की establishment इस तरह से पाकिस्तान के अवाम की मर्जी और मन काकर साब उनका कहना है अगर किसी को पाकिस्तान का लौ पसंद नहीं है तो वो मुल्क शोड़ के जा सकता है एक तरफ तो वो यह यह बात भी कर रहे हैं लेकिन साथ-साथ यह भी क्रेडिट ले रहे हैं कि हमारे टाइम में जो है वो आएमेफ से में लोन मिल गया जबकि वो कैसे मिले आप जानते है आर्मी चीफ गए तो बड़े लंबार सा रहें अमेरिका में तो क्या वाकि में ये क्रेडिट है या अप लगते है कि आर्मी चीफ को ही गए हैं इसी वजह से पैसे मिले हैं वेल मैं इससे पहले भी यह कह चुका हूं कि अनवार-ul-हग काकर साहब क Deep Military Establishment का जिसको इस वक्त पाकिस्तान जो कि इस वक्त पाकिस्तान को चला रही है तो अन्वारुल हग काकट साहब तो एक चावी वाला घोड़ा है उनको जनल आसिक मुनीर साहब कहेंगे स्टैंड अप हो जाएंगे जनको जनल आसिक मुनीर साहब कहेंगे सिट डाउन वो सिट डाउन हो जाएंगे तो अन्वारुला काकट साहब की अपनी कोई सेख कोई वैल्यू नहीं है उनको ने वही कहना है जो उनको रावल पिंडी ने इशारा करना है तो इसलिए कि उनकी बातों को सजीद्गी से लेना मेरा ख्याल है इतना जरूरी नहीं है आर्जू लेकिन आपको क्या लगता है कि इस वक्ट जो आईम एफ का लोन मिला है उसके पीछे किनन फिर आर्मी चीफ का जो है उनका ही विजट आप काउंट करते हैं और पाकिस्तान आखर कब तक किसी तरीके से लोन मांगता रहेगा और कैसे इस तरीके सा और बजीद कितना चल सकता है मैं मैं आपको ये बता चुका हूं कि इस वक्त जो दो हजार चौबिस के अंदर आप ये देखिए कि लाहॉर के उपर इसलामी जमूरिया पाकिस्तान की हकूमत है आज से 100 साल पहले 1924 में लाहॉर के उपर अंग्रेजों की हकूमत थी उस से 100 साल पहले 1824 में लाहॉर के उपर महराजा रंजीत सिंग की हकूमत थी उससे 100 साल पहले 1724 में वहां लहोर के उपर मुगलों की कमजोर हुकूमत थी, 1624 में मुगलों की ताकतवर हुकूमत थी, उसके बाद 1524 में लोधी खांदान की हुकूमत थी, 1424 में सेयत खांदान की हुकूमत थी, 1324 में वहां पर एक सप्रेट डानस्टी थी जो के रूल कर र पीते थे मैं और समझते थे कि हां के रंग लाएगी हमारी भी पाका मस्ती एक तिन पाकिस्तान की इस्टाबलिश्मेंट जो है उसके जो फ्यूचर है वो पाकिस्तान के अंदर नहीं है उनके बच्चे पाकिस्तान से बाहर हैं उनके बैंक अकाउंट्स पाकिस्तान से बाहर ह और मैं अक्सर ये कहता होता हूँ कि अगर 2050 के जंग अख़ार की हेडलाइन आप तसवर करें तो वो ये होगी कि अगर पाकिस्तान अपने पैरों पर खड़ाना हुआ तो पाकिस्तान का जो हशर है वो 1971 से मुक्तलिफ नहीं होगा लेकिन जितनी भी पॉलिटिकल पार्टी हैं वो अपनी तरफ से इलेक्शन की तयारी कर रही हैं पाकिस्तान में सबी को मालूम है कैसे लोग आते हैं और कैसे जाते हैं बिलावल भुटो जरदारी का कहना है इस बार पंजाब में हमारी हुकूमत होगी और हम पंजाब को सिंध बना देंगे वेल बिलावल भुटो जो है मुझे उमीद थी कि वो एक सीजन सियासतदान साबित होंगे लेकिन जिस तरह से बिलावल ने आँखे बदली हैं जिस तरह से वो सोला माँ शेवाज शरीप के साथ वजीर खारजा रहे और जिस तरह से अब वो मिया नवाज शरीप पर और बिलावल भुटो की हिस्ता की जितने बियानात हैं उस सारे के सारे हैं और मुझे नहीं लगता कि बिलावल जो है इन बियानात की जरियत पंजाब में अक्सरियत हासल कर पाएंगे बिल्कुल ठीक लेकिन अगर हम उसके आपके आशित फोन आ रहा है आपका कोई तो किसमें आवाज आ रही है लेकिन साथ साथ हम देख रहे हैं कि पीमलन की भी हालत पतली है ऐसा नहीं है कि उनके साथ बहुत लोग फेवर में हो कई उनके पार्टी लीडर जो है उनका उनन सेटिंग होती है न तो वालदें की जो मुलाकात है वो सान्वी हैसियत रखती है तो इसलिए मिया नवाज शरीप ने अगर 17 जनवरी से इंतखावी जलसे करने का ऐलान किया है तो उनको बहुत अच्छी तरह पता है कि वो इंतखावी जलसे की बदौलत नहीं जीतेंगे व ये सब कुछ सान्वी हैसियत रखता है पाकिस्तान की मिलिटरी स्टाबलिशंमन्ट एमजोर पार्लेमंट वजोशूद में लेकर आएगी और उनके सारे कि सारे जो मामलाथ हैं वो मिलिटरी इस्टाबलिश्मेंट के जरीए ही तैया होंगे जैसा कि नूमनी के क्लीडर ने कहा भी है कि हमारी उपर बात हो गई है मिया नवाज शरीफ ही वजीर आजम होंगे बिलकुल अभी तक तो खेर यही कहा जा रहे लेकिन यहां पर लास्ट मिनट पर कुछ बदल जाए उससे कुछ कहा नहीं जा सकता कि पता लगे शेबाज शरीफ साब आगया इसलिए शेबाज शरीफ साब को भी सुनाएं कि बहुत एक्टिव हैं वो आचकल हाँ शेबाज शरीफ साब एक्टिव हैं लेकिन जब से मिया नवाज शरीफ आए हैं तब से शेबाज शरीफ की जो वेल्यू है वो जरा सानुई हो गई है क्योंकि शेबाज शरीफ को भी बहुत अच्छी दरा अंदाजा है कि नून भी का जितना वोट पैंक है वो सारे का सारा मिया नवाज शरीफ की पॉपुलर पॉलिटिक्स के उपर बेस करता है मिया नवाज शरीफ की राइट पिंग पॉलिटिक्स के उपर बेस करता है और शेबाज शरीफ इटसल अगर इलेक्शन में जाते हैं मिया नवाज शरीफ की सपोर्ट के बगएर मिया नवाज शर जरा नजदीकियां बढ़ती भी दिखाई दे रही है क्या वाकिर में आपको इसा लगता है कि चाइना का कैम छोड़ कर अमेरिकन कैम में जाने की तैयारी है मुझे यह बताईए कि क्या एक पाकिस्तान का आम स्टूडन्स चाइना जाकर पढ़ना चाहता है इसी तरह से पाकिस्तान के जर्नैलों के बच्चे भी चाइना नहीं जाना चाहते वो चाइना जाकर पाकिस्तान का एक आम नौजवान रोजकार हासल नहीं करना जाता पाकिस्तान का एक आम नौजवान जो है वो लॉस एंजलेस से वो नियॉयॉर्क से वो शिकागो से ज्यादा वाकिफ है बनस्वत बीजिंग के या उरूंची के पाकिस्तान कभी भी हकीकी तौर पर चाइनीस केंप में नहीं रहा और यह जो पाक चीन दोस्ती के जो नारे हैं यह सिर्फ एक काउंटर नेरेटिव के तौर बिल्ड की जाते हैं और पाकिस्तान हमेशा से अमेरिके म के और को से बस्तceğim करता रहा है और वक्ती पॉलिटिक्स के तहट अगर वो कभी चाइना की करीब हुआ भी है पाकिस्तान मिलिटरी को अमेरिकन रजीम इसलिए सपोर्ट करती है क्योंकि उसे लगता है कि उसे इस खिते में एक ताकत का जो तबाजन है वो काइम रखना है और इस वज़ा से जनर करेंगे जब तक आप पाकिस्तान की लोकल इंडस्ट्री को सपोर्ट नहीं करेंगे जब तक आप पाकिस्तान में वो इंफ्रस्ट्रॉक्शर काइम नहीं करेंगे जिसके नतीजे में यह जो सी पैक का रिलेशन्शिप है यह पारसिटिक रिलेशन्शिप ना हो तब तक पा हम यह ज़रूर चाहेंगे कि लास्ट चीज़ मैं आपसे पूछना चाहूंगी वो यह कि आप से अमेरिका में हैं वहाँ पे जो पाकिस्तानी मौजूद हैं आपको क्या लगता है कि उनका पाकिस्तान के बारे में क्या ख्याल और अभी तक वहाँ पे इतने लोग हैं जो पहल तोड़ते हैं उसके उनकी घड़ी तूट जाती है मुझे नहीं पता कि 30 जून 2014 के बाद का पाकिस्तान जो है कैसा है मैं अपनी यादाश्ट के ऊपर और मैं अपनी जो मीडिया कवरिज है उसके ऊपर ही अपना अनालेसिस दे रहा होता हूं ये बात ठीक है कि पाकिस्तानिय है लेकिन मसाला ये है कि पाकिस्तान की जो स्टेक है पाकिस्तान की जो स्टेक होल्डर्स है वो वो लोग है जो कि पाकिस्तान में रहते हैं अब पाक पतन में बैटे हुए लोगों ने अपना रेप्रेजेंटेटेटिव इसे मुन्तखब करना है वो आपको वोट डाल कर सो सोते हैं एक जमाद कुर सुबह पता चलता है कि ब्रेट फोड और लंडन से आने वाले वोटों की वेरा से उनकी उनका जो नमाइनदा है वो तब्दील होगे तो मुझे लगता है कि यह ज्यादती है अर्शू बिलकुल ऐसा ही है लेकिन बाराल कुछ ना कुछ बेतर होना चा वीडियो किता होगे वाइस बाड़ी इंट्रेस्टिंग थी वीडियो वाइस भाई का नौज काफी बढ़िया था भई जिस तरह बहुत कर रहे थे और बात करें राममंदीर के तो भई राममद्वन में उन लोगों ने इंडिया ने काफी मुस्लिम कंट्री को इंवाइट दों बात करें गुर्दवादे की ताममंद्य के शिक्रों के लिए Mig के वह मगा के दियो भूष तरह वारी में ओझाइग है उनके लिए वह गुन ध्युर्द वह और यह जाते हैं आंधfik मृइसिवाक ह cities ने दोम ऑर नधिया बड़ती है में की सम mest उब हुखता है पूरी व जो खुछ जोते हैं तुर्णी तॉर पर बैशाम सही जोते हैं वो उदर के लग जाते हैं वो जाते हैं क्योंके बहुत पराना बरावा इस्टोरिकल प्लेस तो उसमें कोई गलत चीज नहीं है अब he whether India द्यद्ता है इस्हामी कांट्रे के लोगों, बोहुत हो ख़ंगा, राम अंदर में आ जा। लाम καे पोई काइन भाचाई ग्याए। लाम अंधर में इमान को भिड़ के लियत में अही अगर इस फेस्ता इकाद मुसमान ही नहीं है। अगर इतनी एसानित है उसका इमान जो बदर करना है एक टाइम से तो बैसा वह पक्का मुसल्मान नहीं है या किसी हिंदु का अगर किसी मुसल्मानों की तरह उचाना था वह पूरा पका हिंदु नहीं है अगर वैस बाइने मैंसिंग कि रहे बड़ी अच्छी लग लगे हैं कि अधीसों में बई भेर फेर तो है हुछ सार यह जाएक भी मानी जाते हैं तो यह जाएक भी मानी जाती हैं लेकि उनमें भी सही हैं या नहीं कोई पता नहीं अपने वलीयों को इस तरह बढ़ा चड़ा के बोते हो अपर चले जाते हैं नभीयों से उपर चले जाते हैं वो कुस्ताख ही नहीं है अगर मुस्लम कर ले कोई लफ़ अंजाने में हो जाए तो भैसाब हम फत्मा लगा देते हैं इसने भैसाब हमारे मजब के तुहिंकी इसका सर तंचे जिदा की चार यह किदर लिखा है अपने आप से वो मन गड़त कहानिया डालते हैं वो गलत नहीं है जिसने अमारा मैंसा दीन खराब हो रहा है बदनाव किया जड़ा बैसाब उसको साइड पर कर दे और मैं उसके ज़रूरत ही नहीं है युकूब जो नहीं है इस बासे भड़क्यों कि इसने यह कौन होता है इस अधिसों को यह काफर है प्लान है इस तरह की बहुत बाते करा था तो भई मैं तो उस बंदे को सही किनूंगा कि जो ठांटिक चीज नहीं है उसको वो रूम करना चाहता है तो सही बात अभी जिसकी वज़ा से फिरके अलागे यह बोला गया अब हदीस पतने वो सही भी आई जानी है यह भी हमें तो हम जो भी आज़ा है आज कर दो बहुत है लेकिन कुरान में यह लिखा कि फिरकों में मत बटो हां साफ साफ लिखा हुआ है मत बटो मेरी करसी को मजबूती से ठाम लो और तफरका में ना पड़ो हां तो यह जादा पड़े हुए और एक दूसरे को हम मुसल्मान ही फिरके वाले एक बिरके वाला दूसरे बतर तिरतर को बोला है तू काफर है तू जननत में नहीं जाएगा पाकिस्तान में देका जाएगर हार भी हमें आखती नहीं है पड़ लेते हैं लेकिन उनके अकसर मीनिग जो है चला हम तो तोड़ा बात पढ़ें हैं, फोड़े बात हमें मीनिंग आते लेकिन मुकम्बत भी नहीं आती आम लोगों तो आती है नहीं वह उपर से देखें के पढ़ते हैं जिम्राध कुरान पढ़ते हैं लेकिन उनको पता नहीं होता कि इसमें लिखा क्या है असल में यही तो अल्ला ने फर्माया बैसाब कुरान को यह निस इनी शिरफ आपने उपर से शिरफ पढ़ नहीं आपको सुभा मेले का नहीं बैसाब आपने पढ़ना ऐसे बैसाब आपको समझ लगे कि अल्ला आपसे क्या करवाना चाहता है तरही वाद है वो उसको बैसाब समझे उस पर अपरी जिन्दी को पला ही तरह हुआ हमने शर्म करान करें और मेर जाए ना तो बैस उस वक्त हमने चालिस पचास लोगों को बिलवा लेंगे कुरान चरी पढ़वा देना चर्फ हमने इसलिए कुरान चरी पढ़ए ज़िए नहीं हैं कि रिखा क्या है क्या उ नियावी तरही भैसाब आजाए ना तो भैसाब कुराँ शरी पढ़ना बहुत ही असान हो जादा समझने में असानी आती है सारे गड़ इस तरफ लोग जाने नहीं देंगे। कि आजम भैसाब के light के असाल होती इसके बाट यह लीकी निया खी है कि अगर वह क्या जाए हुती कि व्यक्ता फोटिया। जीता कौन था एक मुलक अलाइदा हो गया आज वही सैट्यों से पाकिस्तान में सोचल मीडिया का दौरा लोग मुरे बले को जानते हैं जानते ही को चूरण एक मात नाथ को डाए हमें अम्हार चूर अधार हो किसी और बंदे के साथ करें हमें चूर ऑंदै करना लिया के वही यहिए वहारे जाता है है पाड़ नियुक्स है यह अफर उपर से बाकी है अंदरोरी रही है यह उसका है अजिया के वह इनिया के साथ विश बचने केज यह बात और वह में पैसे भी मिलता है यह वरना चैना को कोई तना अच्छा समझदा नहीं है आप चैनी जो हमें कुछ नहीं समझते हैं अजिते वह उसको बोले ना भई के भई आप पर कितने मुश्क्र अलाते हैं चैना ने हमें स्पोर्ट किया एक भल्मा में नी किया नहीं किया उपर से भाइसा जो भी आफात आती है अमेरिका यार्प ये करता है ट्रेड हमारी उदर जा रही है चैना में अमारी केर ट्रेड चैना भी सब्सक्राइब लेगा यॉर्प ने बोला ता जब सलाव आया ता ना कि तुम्हारा दोस्त चैना उससे लोग पैसे चैना ने बोला तो तुम कौन आते हो इस तरह कि बाते करने तो ठीक है बहुता तो ठीक है बहीं तेखते है क्योंता भाई राम बंदिर बन रहा है तो लोग तो भई आएंगे और वो बलाएंगे भी और इसमें किसी को ना दिक्कत नहीं होनी चाहिए यह और देखाज़त भई हिंदुस्तान के हिस्ट्री में यह हिंदु भाईयों के लिए एक बहुत बड़ी अपर्चुन्टी है उनके लिए बड़ा ही कुशी का दिन अभी आप रिखाथ तक रिजाज़त दें अल्ला है